हेलो एंड वेलकम बैक वेलकम टो मैं चैनल इट्स मी विश्वदीप मोधी कैसे हैं आप सब उम्मीद सब बढ़िया होंगे नमस्कार साब बहुंदुदर के तो आज हम लोग आए हैं आपके पास लेकर एक बहुत ही नया सा का रिव्यू आज हम लोग करेंगे इंडिया की सबसे क्यूट लुकिंग 125 सीसी स्कूटर यामाः फसीनो 125 बीए 6 2021 मॉडल का रिव्यू तो चलिए हम लोग उसके बार में कुछ पहले जान लेते हैं यामाः फसीनो के चार वेरियंट्स आते हैं स्टैंडर्ड ड्रम डिलक्स वेरियंट और इसके एक शोरूम प्राइस शुरू होती है 76,750 रुपीज राची जारकंड में और जो वेरियंट आज हमारे पास है वो है स्टैंडर्ड डिस्क वेरियंट कॉक्टेल येलो कलर तो चलिए शुरू करते हमारा रिव्यू और देखते हैं कि इसमें क्या हमें न सबसे क्यूट 125cc स्कूटर बनाती है आगे का ये जो फेंडर है ये पूरी तरह से मेटल का है और आपको कहीं भी टक्राने से डरने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये बिलकुल भी नहीं तूटेगा पहले जो कंप्लेन आती थी कि प्लास्टिक का फेंडर तूट जाता है अब वो इसमें ठीक हो चुका है कंपनी ने इसे बहुत सुधार दिया है आगे की तरफ देखे तो दोस्तों आपको मिलता है यहां पर एक क्रोम प्लेट जो दोनों ही तरफ है अगर यहां पर इस टैग को हटाये जाए तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर यामाह का लोग याद दिलाता है मीरर्स में जो आपको यह स्टेम मिलता है यहां पर कोई भी ब्रेक के लिए लॉक नहीं मिलता यहां पर जो हैडलाइट सेक्शण ही एक तरफ सब्सक्राइब के तरह दिया हुआ है यह एक तरह से कैप के जैसा लगता है पर इसका लूक काफी बहतरीन आता आप देख सकते हैं आगे की तरफ निकला हुआ है अगर हम लोग सामने की तरफ देखे तो दोस्तों यहां से लेकर पूरे नीचे तक आपको कुछ बॉड़ी में वर्क्स किये वे मिलेंगे यहां पर फैसीनो का ब्रैंडी है और यहां फुट मैट की बात करें तो दोस्तों य एक फुट मैट है जो कि एकसेसरीज में आता है इसके नीचे आपको बैटरी का कमपार्टमेंट मिलेगा इसके फुट मैट के नीचे जो बोड है वो एक मेश की तरह है जो अगर आप इसका फुट बोड देखना चाहेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं काफी सारा शेप का फील आता है जो कि धिरे-धिरे करके उपर उठता चला जाता है, यहाँ पर एक और footrest मिल जाता है, यह एक ladies footrest है जो कि काफी काम का है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह एक side stand है, इसमे side stand cut off feature है, इसका मतलब अगर आप side stand को down करेंगे, तो गाड़ी अपने आप बंद हो जाएगी जिसे हम लोग कुछी देर में देखने वाले हैं सेंटर स्टाइंड भी इस गाड़ी में दिया जाता है सीट को देखे तो दोस्तों सीट बहुत ही चौड़ी काफी कमफर्टेबल सीट है यह ओफ रोड़िंग चाहे ऑन रोड़िंग सब में कमफर्ट फील कराती है काफी चौड़े सीट से आप अच्छे से देख सकते हैं यह जो इसका बैक पोर्शन है काफी स्लीक और एकदम नीचे तक आता है ऐसा आपको बहुत कमी गाड़ियों में देखने को मिलता होगा यहाँ पर आप जो इसका पीछे का ग्राब रेल देख रहे हैं यह पूरी तरह से मेटल का है काफी स्ट्रॉंग है और यह पकड़ने में भी काफी अच्छा है थोड़ा सा अलग डिजाइन है इसका यह exhaust system आप देख सकते हैं यह काफी बहतरीन sound निकालता है एकदम bike की तरह और यह जो इसके उपर लगा है यह एक fiber का plate है परन्तु इसमें जो है आप देख सकते हैं एक बहुत ही अच्छी तरीके का mesh design दिया गया है जो की काफी बहतर दिखता है और यहाँ पर जो आप देख सकते हैं यह cap यह engine oil डालने के लिए cap है बाकी आपके उपर है दोस्तों किसी को इसके styling पसंद आती है किसी को नहीं आती है पर मुझे इसके styling सबसे अच्छी लगती है क्योंकि इसके पीछे का V-shaped lamp सबसे unique है European style को denote करता है halogen lamp है यह 35 by 35 volt का और यह बहुत ही अच्छा रात में elimination प्रोवाइड करता है आगे के उपर है यहाँ पर parking lights जो नहीं तरफ यह bulb lights है यह LED नहीं है यहाँ पर आपको turn signals मिलते हैं यह turn signals भी bulb है LED नहीं है पीछे जो V-shaped lamp यह इसका सबसे unique feature है क्योंकि इसके अंदर भले ही LED lights ना हो परंतो यह turn signal है यह काफी cylindrical shape का है अगर आप देख सकते हैं तो जरूर आपको दिखाई दे रहा होगा जो कि काफी unique है और यह जब जलता है तो यह orange का और pink जादा दिखता है साथी साथ इसमें जो battery लगा है वो maintenance free 12 volt का है यहाँ पर अगर meter console को देखेंगे तो दोस्तो आप आएंगे कि यहाँ पर कुछ भी digital नहीं है सब कुछ analog है यहाँ speedometer और यहाँ पर odometer कोई trip meter यहाँ पर नहीं है यहाँ पर fuel gauge यह भी analog ही है अगर हम इसको on करें तो यह कैसे on होता है engine malfunction की light यहाँ पर जलती है auto engine start stop eco का light यहाँ पर बहुत यह अच्छी तरीके से दिखाई देता है इसमें बहुत सारी नहीं features है स्कूटी में और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर high beam low beam की light यहाँ पर side turn indicators की light और यहाँ पर horn एक बार सुन लेते हैं horn यहाँ कैसा है काफी loud horn है guys और यह city के लिए काफी सही है इसका horn काफी बहतरीन feel आपको दिलाता है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह throttle बहुती अच्छा बहुती soft है यहाँ पर brake levers भी काफी soft feel होते हैं पर काम बहुत अच्छा करते हैं यह auto engine start stop light है यह कोई kill switch नहीं है इससे आपके traffic assist की मदद मिलती है यहाँ पर यह engine starter button है यह engine बहुती smoothly start होता है यहाँ कहता है यह एक silent start engine है smart motor generator आपने देखा गाइस बिलकुल भी आवाज नहीं आई जिस वक्त मैंने इस button को दबाया और यहाँ से हम लोग कर लेते ignition को off यहाँ पर एक luggage हुक है इसमें आप 1 kg से ज़्यादा के सामान को नहीं रख सकते हैं कुछ चोटे मड़े चीज आप यहाँ से market से खरीद कर रख सकते हैं सीट खोलने के लिए दोस्तो बस चाबी को ऐसे lift की तरफ थोड़ा से turn करना होता है बीना कोई push किये और यहाँ पर seat खुल जाती है आप यहाँ पर देख सकते हैं अंडर seat storage 21 liters का है इसमें को कोई भी आपके अंडर seat storage का जो space है वो यूज में नहीं होता बलकि यहाँ पर एक इसको clamp कर दिया जाता है जो कि space बचाने का सबसे अच्छा तरीका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह fuel cap है इसे आप left की तरफ घुमाएंगे तो यह खुल जाएगा और इसकी जो fuel tank capacity है वो 5.2 liters की है और इसमें हमेशा आपको fuel कम से कम 1 liter रखना होगा क्योंकि यह fuel injection गाड़ी है यहाँ पर जो आपको यह hook दिख रहा है यह helmet लगाने के लिए है यह helmet hook है जो कि अभी तक आपको शायद नहीं दिखा हो यह helmet hook है आप helmet को बाहर से लगा कर इसमें फसा कर seat को बंद क अगर इसकी dimensions की बात करें तो दोस्तों इसकी जो overall length है वो 1920 mm है इसकी seat height 780 mm है जो की एक medium और short hat rider के लिए बहुत ही अच्छी बात है इसका wheel base 1280 mm है इसकी minimum ground clearance जो आपको दिखाई दे रही है वो 145 mm है इसकी जो scooter की weight है with full tank fuel 99 kg है अगर tires की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर 90 by 90 mm का euro grip का tire मिलता है जो कि tubeless है और यहाँ पर Nissan के brake calipers दिए गया है और जिसके साथ ही यहाँ पर 190 mm का disc brake है telescopic focus है आगे और पीछे दोनों तरफ आपको alloy wheels ही मिलते हैं इसमें आपको किसी और तरह का wheels का कोई option नहीं मिलता है आगे आप drum brake के लिए जरूर जा सकते हैं अगर rear tire की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं रियर टायर काफी चोड़ा है 110 by 90 mm के euro grip के tires आपको यहाँ पर मिलते हैं लेकिन यहाँ भी आपको एक drum variant का brake ही मिलता है पीछे कोई disc option नहीं है अगर engine की बात करें तो दोस्तों यह engine जो है गाड़ी का heart माना जाता है और इसमें जो cover लगा है यह काफी एक pattern design दिखाता है अगर आप देख सकते हैं तो जरूर आपको अच्छा लग रहा होगा यह pattern design यह भी एक fiber cover से ढखा हुआ यहाँ पर आपको kickstarter मिल जाता है अगर आपकी कभी self काम नहीं करती तो आप kickstarter से भी गाड़ी शुरू कर सकते हैं इंजन की output की बात करें तो दोस्तों यह इंजन एर कूल 4 stroke SOHC 2 valve 125 CC का इंजन है जो की maximum horsepower 8.2 PS at the rate of 6500 rpm and maximum torque 9.7 newton meter at the rate of 5000 rpm generate करता है जहां तक मैंने बात की थी guys side stand cut off feature की तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ यह मैंने engine को start किया और आप यहाँ पर देख सकते है side stand नहीं है अगर मैं side stand को लगाता हूँ तो यह गाड़ी बंध हो जाती है जैसे कि मैंने सुबह कहा था कि engine start stop system है जो कि यहाँ पर है यामाहा का सुबह मैं दिखा नहीं पाया क्योंकि बारिश बहुत जादा तेज हो गई थी तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ इंजन start stop system को यूज करने के लिए आपको सबसे पहले ignition की जो है वो on होनी चाहिए और उसके बाद आपको यह switch on करना होगा और इस feature को यूज करने के लिए जो minimum requirement है वो है कि आपको 10 km per hour की speed से थोड़ी सी जादा speed मेंटेन करके रखनी होगी कुछ देर तक ताकि आपका engine warm up और heat up हो जाए और जैसे ही वो हो जाएगा उसके बाद आपको अगर कोई भी traffic मिलता है तो गाड़ी जरूर से वहाँ पर अपने आप बंद हो जाएगी within few seconds इसे मैं आपको अपना थोड़ा सा जो जरनी है वो fast forward कर कर दिखाऊंगा जैसे कि गाइज आप देख चुके हैं कि हम लोगों ने काफी दूर तक गाड़ी को चला लिया है अब यहाँ पर हम लोग का टाइम है कि हम लोग इसके engine start stop feature को test करके देखे तो चली test करते हैं गाड़ी को रोकते हैं और देखते कि क्या यह गाड़ी सच के लिए ज़्यादा कुछ नहीं है बस आपको ब्रेक दबाना है और हलका से accelerator को लेना है और गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी गाड़ी तो गो और इसी तरह से यह काम करती है ताकि आपको ट्राफिक में गाड़ी चलाने में कोई भी असिविदा ना हो तो गाइस आशा करता आपको रिवी बहुत ही पसंद आया होगा और आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं फिर से किसी नए व्लॉग में